नमस्कार, आज हम लोग पैरासाइटोलॉजी में प्रोटोजोआ के भीतर स्पोरोजोआ के मेंबर के बारे में बात करेंगे, जिसमें आज हमारा टॉपिक होगा प्लाज्मोडियम के बारे में बात करने का। प्लाज्मोडियम जब हम डिस्कस करते हैं तो हमें प्रोटोजोआ के क्लासिफिकेशन के बारे में पता होना चाहिए, जहां पर हम लोग सिलिएट्स, फ्लैजलेट्स, अमीबा और स्पोरोजोआ के अलग-अलग क्लासिफिकेशंस हम लोगों ने बना रखे हैं। इसमें प्लाज्मोडियम, क्रिप्टोस्पोरिडियम और टॉक्सा, टॉक्सोप्लाज्मा जैसे मेंबर्स को हमने रखा हुआ है। यहाँ पर आज का हमारा डिस्कशन है प्लाज्मोडियम और malaria के बारे में बात करने का। स्पोरोजोआ का यह मेंबर है, यह बात हो गई। स्पोरोजोआ में और कौन-कौन से प्लाज्मोडियम के साथ मेंबर रखे गए हैं, तो टॉक्सोप्लाज्मा, क्रिप्टोस्पोरिडियम और प्लाज्मोडियम। इसमें प्लाज्मोडियम का नाम याद आते ही malaria के बारे में हमारे दिमाग में बात आती है। आज जब हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे तो हम माइक्रोबायोलॉजी के पैरासाइटोलॉजी को कवर करने की कोशिश करेंगे, हम पूरी पूरी उसके लाइफ साइकिल को समझने की कोशिश करेंगे, जिसके आधार पर हम उसे रोकने के लिए किस लेवल पर किस ड्रग का इस्तेमाल कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। हम यह भी समझने की कोशिश करेंगे पीडियाट्रिक एज ग्रुप में कौन से ड्रग्स दिए जाने चाहिए, प्रेगनेंसी के दौरान कौन से ड्रग्स दिए जाने चाहिए, इन जनरल कौन से ड्रग्स दिए जाने चाहिए। यह टॉपिक न सिर्फ हमारे लिए रिस्पेक्टिव सब्जेक्ट से रिलेटेड है, यानी पीडियाट्रिक्स से, ऑब्स से, मेडिसिन से, फार्मा से, इसके अलावा कम्युनिटी मेडिसिन का भी ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है, क्योंकि malaria का जो बर्डन है ये कम्युनिटी लेवल पर एक बहुत बड़ा चैलेंज है। इसी वजह से हम कम्युनिटी मेडिसिन से रिलेटेड भी इसके सारे पॉइंट्स को कवर करने का प्रयास करेंगे। तो चलते हैं, देखते हैं प्लाज्मोडियम के बारे में, और शुरुआती जो डिस्कशन होगा, होगा वो माइक्रोबायोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से हम करेंगे। नीट 2020 में इस पर आधारित क्वेश्चन पूछा गया था। प्लाज्मोडियम ये प्रोटोजोआ का मेंबर जिसमें malaria पैरासाइट के रूप में इसे जाना जाता है। इसके 5 स्पीशीज हैं, Plasmodium falciparum, vivax, malariae, ovale and knowlesi. इसमें नॉवलेसाई को मंकी malaria कहा जाता है। ह्यूमन में इसके मामले कम ही देखे गए हैं। यहाँ पर देखने वाली बात होगी, अब तक ऐसा माना जाता रहा है प्लाज्मोडियम मलेरिया के मामले इंडिया में नहीं है, लेकिन कुछ रिपोर्ट्स इसके भी रिसेंटली देखे गए हैं। इंडिया में कौन सबसे कॉमन है, इस बात को लेकर के थोड़ी कंट्रोवर्सी है। अगर हम माइक्रोबायोलॉजी के कुछ पॉइंट्स को देखते हैं तो वहां पर वाइवैक्स को ज़्यादा प्रीफर किया गया है, वाइवैक्स का नाम हमें देखने को मिलता है, जबकि कम्युनिटी मेडिसिन के पॉइंट ऑफ व्यू से जो हमें इसके फेवर में जो स्टेटमेंट मिलते हैं उसके अनुसार यहाँ पर प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम के ऑप्शंस को देखने का मौका मिलता है। तो दो चीजें हैं, लेकिन ओवरऑल अगर देखें तो हमें इसी बात को ध्यान में रखना होगा, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम यही मोस्ट कॉमन है इंडिया में। यही बात मानते हुए हम सही करेंगे अगर एग्जाम में आता है, क्योंकि दो अलग अलग जगहों पर कंट्रोवर्सीज हैं। और एक बात तो बहुत ही क्रिस्टल क्लियर है कि प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम की वजह से सबसे सीवियर फॉर्म ऑफ malaria होते हुए देखा गया है। तो प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम सबसे सीवियर है, मोस्ट कॉमन अगर कम्युनिटी मेडिसिन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो डेटा यही कहते हैं। वाइवेक्स माइक्रोबायोलॉजी की बुक्स में मिलता है most common in India. In general अगर हमसे पूछा जाएगा तो हम इसी पहले ऑप्शन को ही ज़्यादा टिक करेंगे, क्योंकि जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो अधिकतर मामलों में कम्युनिटी मेडिसिन के ही पॉइंट ऑफ व्यू से पूछे गए हैं, तो इसलिए Plasmodium falciparum most common in India ऐसा हम ऑप्शन लेंगे। इसमें डेफिनेटिव होस्ट के तौर पर फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो है। डेफिनेटिव होस्ट इसलिए इसको मानते हैं क्योंकि इसके भीतर ही प्लाज्मोडियम की सेक्सुअल साइकिल कंप्लीट होती है। इंटरमीडिएट होस्ट के तौर पर मैन होता है। इंटरमीडिएट होस्ट मैन को इसलिए माना गया है क्योंकि उसके भीतर एसेक्सुअल साइकिल होती है। आमतौर पर मैन या ह्यूमन सेक्सुअल साइकिल उनके भीतर होता है, लेकिन यहाँ पर मॉस्किटो के भीतर सेक्सुअल साइकिल होती है, इसलिए डेफिनेटिव होस्ट मॉस्किटो को माना गया है। ह्यूमन इंटरमीडिएट होस्ट इसलिए है क्योंकि यहाँ पर एसेक्सुअल साइकिल उसके बॉडी में होती है। बाकी सारे जगहों पर उल्टा होगा, मैन के भीतर सेक्सुअल साइकिल हो रही होती है, इसलिए बाकी सारे जितने भी पैरासाइटोलॉजी के हम एग्जाम्पल्स देखेंगे उसमें मैन ही डेफिनेटिव होस्ट होगा। तो यहाँ पर फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो इसके इन्फेक्टिव फॉर्म, प्लाज्मोडियम के इन्फेक्टिव फॉर्म स्पोरोजोइट्स को इनोकुलेट करती है, हमारे बॉडी में डालती है, और मॉस्किटो जो फीमेल एनोफिलीज है वह ह्यूमन के भीतर जब इनोकुलेट करती है अपने सलाइवा के साथ, ह्यूमन को इन्फेक्ट करती है और उसमें कई सारे स्टेज से गुजरते हुए गैमेटोसाइट्स बनते हैं। अब बीच के स्टेज कौन से हैं ये बात अभी हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। गैमेटोसाइट्स बनते हैं, उन गैमेटोसाइट्स को लेकर के सेक्सुअल साइकिल फीमेल एनाफिलीज अपने भीतर कंप्लीट करा रही होती है। इस वजह से यहाँ पर इसे डेफिनेटिव होस्ट माना गया है। इतनी बात क्लियर हो गई। यहाँ पर मानने वाली बात है कि ये जो डेफिनेटिव स्टेजेस हैं, सेक्सुअल साइकिल है, ये इतनी इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि इसको लेकर के अगर अच्छी समझ बना लेते हैं तो ड्रग की डिजाइनिंग भी इसी आधार पर की गई है। यहाँ पर वैक्सीन किस लेवल पर बनाए गए हैं उसके बारे में भी आइडिया हमें बहुत ही लॉजिकल बेसिस पर मिल जाता है। क्यों, कहाँ पर कैसे वैक्सीन बनाया जाना चाहिए और कैसे उसकी डिजाइनिंग हुई है उसके लेवल पर भी हम समझेंगे। तो पूरी की पूरी इसकी लाइफ साइकिल को जब हम देख लेंगे तो ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी। एनाफिलीज के दो स्पीशीज अलग-अलग एरियाज में इसके ट्रांसमिशन के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। एनाफिलीज क्यूलिसिफेसीज ये most common species in general माना गया है और रूरल इंडिया में यही है। कौन? एनाफिलीज क्यूलिसिफेसीज, और इसके मामले रूरल एरियाज में पीजीआई में ये कई बार पूछा गया क्वेश्चन रहा है। एनाफिलीज स्टीफेंसाई, स्टीफेंस लग रहा ना, स्टीफेंस, सेंट स्टीफेंस जो स्कूल होते हैं इस तरीके से थोड़ा वीआईपी स्कूल, ये शहरों में पाए जाते हैं इस तरीके से। एनाफिलीज स्टीफेंसाई ये अर्बन एरियाज में MALARIA कॉज करने के लिए इस इस स्पीशीज की फीमेल एनाफिलीज रिस्पॉन्सिबल होती है। पीजीआई में पूछा गया क्वेश्चन रहा है। देखें एक स्टेटमेंट जो कि पूरी तरीके से कम्युनिटी मेडिसिन पर आधारित है। इसमें true about malaria in India is are, तो 1.5 मिलियन केसेस एनुअली, हालांकि अब करंटली घट चुके हैं। Quinine drug of choice in pregnancy, आगे हम बात करेंगे, ये एडिशनल इंफॉर्मेशन अभी आपके सामने है, आगे हम इसके लेवल पर बात करेंगे। Anopheles culicifacies is vector in urban malaria, नहीं अर्बन में तो हमने स्टीफेंसी की बात किया है, तो इस वजह से हमें यह स्टेटमेंट गलत मिल जाता है। ट्रू पूछा गया मल्टीपल ऑप्शन में ए बी सी गलत है, यहाँ पर स्टीफेंसाई कह सकते थे, तब ये अर्बन MALARIA के लिए रिस्पॉन्सिबल होता। इस एनाफिलीज, इस स्पीशीज के एनाफिलीज मॉस्किटो के द्वारा रूरल MALARIA का वेक्टर यहाँ पर हमारा ऑप्शन होना चाहिए था, जबकि यहाँ पर अर्बन MALARIA गलत है। अब यहाँ पर देखें Plasmodium ovale not seen in India, ये बात भी गलत है। ओवेल मिलता है, MALARIA के लेवल पर देखा गया अब तक MALARIA इंडिया में नहीं था, लेकिन अब रिसेंटली कुछ मामले देखे गए हैं तो इंडिया में ओवेल देखा जाता है। Plasmodium falci falciparum most common type है, तो मैंने आपसे कहा था ना पीएसएम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो डेटा मिलता है उसमें फैल्सीपेरम को मोस्ट कॉमन माना गया है और ये बात हमें अपने दिमाग में रखना है। हालांकि माइक्रोबायोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से वाइवैक्स, लेकिन जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो पीएसएम के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जाता है, इसलिए प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम का ऑप्शन हमें देखना होगा। ह्यूमन में और मॉस्किटो में दो अलग अलग लेवल पर इसकी साइकिल चल रही होती है। आधी साइकिल या यूं कह लें इसकी पूरी पूरी जो लाइफ की जर्नी है वो एसेक्सुअल जो लाइफ की साइकिल है वो ह्यूमन के भीतर है, जबकि सेक्सुअल लाइफ साइकिल वो मॉस्किटो के भीतर चल रही होती है। आधा जो इसका जीवन है वो किस तरीके से ह्यूमन के भीतर होगा उसको देखते हैं और किस लेवल पर क्वेश्चन पूछा जाएगा उस पर भी बात करेंगे। तो मॉस्किटो की बाइट्स करने से स्पोरोजोइट्स जो इसका इन्फेक्टिव फॉर्म ह्यूमन के लिए है वह सलाइवा के द्वारा यह इनोकुलेट किया जाता है, जो ब्लड के थ्रू होते हुए लीवर तक पहुंचता है। अगर देखा जाए तो हमारी बॉडी में इसके खिलाफ अगर ट्रेनिंग लेनी है तो स्पोरोजोइट्स के प्रोटीन को, चूंकि उसकी एंटीजेनिक प्रॉपर्टी हो सकती है, तो इसका इस्तेमाल करके हम MALARIA का वैक्सीन बना सकते हैं और यही तरीका अपनाया गया है। स्पोरोजोइट्स प्रोटीन्स का इस्तेमाल करके MALARIA का वैक्सीन बनाया गया है। ये नीट में पूछा गया क्वेश्चन है और आप समझ सकते हैं इसकी एंटीजेनिक प्रॉपर्टी की वजह से एंटीबॉडीज बनेंगे तो स्पोरोजोइट्स को तुरंत टैग किया जाएगा। टैग करने की वजह से उसे हमारी बॉडी के डिफेंस मैकेनिज्म आसानी से किल कर देगी। पूरी पूरी इम्यूनिटी की जो हमारी बेसिक समझ है उसका इस्तेमाल करते हुए हम समझ सकते हैं वैक्सीन कैसे स्पोरोजोइट्स के स्पेसिफिक प्रोटीन जो एंटीजेनिक स्ट्रक्चर है उनके आधार पर बनाया जा सकता है। खैर, स्पोरोजोइट हमें हमारे ब्लड में आया, वो घूमता हुआ टहलता हुआ कहाँ तक पहुंच गया? लीवर में पहुंच गया। लीवर में मल्टीप्लाई करता है। मल्टीप्लाई करने के दौरान यह अपने नंबर्स बढ़ाता है, इसके कुछ स्टेजेस से होकर के गुजरता है, डेफिनेट स्टेजेस जैसे शाइजॉन्ट होंगे, उसके बाद मीरोजोइट्स होगा, मीरोजोइट्स निकलेगा। लेकिन ध्यान रहे यहाँ पर जब ये शाइजॉन्ट्स के स्टेज से गुजर रहा होता है, मीरोजोइट्स बना करके ब्लड में दोबारा आता है। मेरी बात ध्यान से समझें, स्पोरोजोइट्स गया, कहाँ गया? लीवर में गया, लीवर में खूब सारा मल्टीप्लाई किया, पहला स्टेज साइजॉन्ट, उसके बाद मीरोजोइट्स। मीरोजोइट्स जब निकल रहा होता है तो उसी में से टेन परसेंट जो मामले होते हैं वो दोबारा एक डॉर्मेंट स्टेट में पड़े रहते हैं, जिनको हम हिप्नोजॉइट्स कहते हैं। वो मीरोजोइट्स नहीं होते हैं, हिप्नोजॉइट्स जो छिपे हुए फॉर्म के तौर पर पड़े रहते हैं लीवर के भीतर। तो लीवर में टेन परसेंट वो छुपा रहेगा, यहां तक कि वो बाद में कभी भी, बाद में कभी भी, यस, वो बाद में कुछ महीनों के बाद, यहां तक कि तीन साल चार साल के बाद भी डॉर्मेंट स्टेट से वापस आकर के MALARIA करा सकता है, जिसे हम रिलैप्स ऑफ MALARIA कहते हैं। ध्यान रहे, प्लाज्मोडियम वाइवेक्स और ओवेल के मामलों में हमें रिलैप्स जो देखने को मिलता है, जो कई सालों बाद हो सकता है, कई महीनों बाद हो सकता है, वो क्यों होता है? वो इसी वजह से होता है क्योंकि जब ये ब्लड में पहुंचा, ब्लड में अपने नंबर्स बढ़ा रहा होता है, तो साइजॉन से मीरोजॉइट्स बनता है। मीरोजॉइट्स 90% मामलों में मीरोजॉइट्स जो होते हैं वो मीरोजॉइट्स बनकर के बाहर निकल जाता है, लेकिन उसमें से कुछ फॉर्म छुपे रहते हैं। साइजॉन्ट्स के बाद कुछ फॉर्म छुपे हुए रहते हैं जिन्हें हम हिप्नोजॉइट्स कहते हैं। 10% मामले ऐसे ही होंगे, हिप्नो छुपा हुआ, सोया हुआ, ये फॉर्म रहेगा जो काफी समय बाद वापस लौटेगा, दोबारा malaria कॉज करा सकता है। तो एक ड्रग की डिजाइनिंग ऐसी भी करनी होगी जिसमें हम समूल नाश जिसे कह सकते हैं, कंप्लीट हम खत्म करने का प्रयास करेंगे। तो उसमें हम रेडिकल थेरेपी की बात करेंगे जिसमें हम हिप्नोजॉइट्स जो छुपे हुए फॉर्म होते हैं उनको भी खत्म करने की कोशिश करेंगे। तो ट्रीटमेंट का ऑप्शन एक वो भी होगा। यहाँ पर देखेंगे हमारे पास एक तो देखा ना, लीवर में जब ये मल्टीप्लाई कर रहा था तो मल्टीप्लाई करने के बाद मीरोजॉइट्स दोबारा ब्लड में आएगा, ठीक है। तो क्या कहा, एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं। स्पोरोजॉइट्स गया, स्पोरोजॉइट्स तेजी से लीवर में मल्टीप्लाई किया, वहां पर हिप्नोजॉइट्स, मीरोजॉइट्स, मीरोजॉइट्स दोबारा ब्लड में आता है और ब्लड में जब आता है तो उसे एरिथ्रोसाइटिक साइकिल कहते हैं, क्योंकि ब्लड में आना उसका दोबारा जरूरी है। लेकिन इस दौरान कुछ लीवर में छिपे ही रहेंगे, वो कौन से होते हैं, हिप्नोजॉइट्स होते हैं, ये बात याद रखना है। तो लीवर में पहुंच करके स्पोरोजॉइट्स क्या हुआ, स्पोरोजॉइट्स मैच्योर होता है, शाइजॉन्ट्स स्टेज से गुजरता है, उसके बाद मीरोजॉइट्स में बदलता है। ये सारी चीजें हिपेटोसाइट्स के भीतर ही हो रही होती हैं। लेकिन इसी दौरान 10% जो फॉर्म होते हैं वो हिप्नोजॉइट्स के तौर पर वाइवेक्स और ओवेल के मामलों में हिप्नोजॉइट्स के तौर पर 10% जो होंगे वो छुपे हुए रहते हैं, जो कुछ महीनों से लेकर के 2 से 3 साल, कुछ मामलों में 4 साल बाद भी रिलैप्स करा सकते हैं। जबकि इन जनरल देखा गया क्या, 90% मीरोजॉइट्स के तौर पर क्या हुआ, ब्लड में आ गया। तो ये जो 90% आए हैं वो मीरोजॉइट्स हैं, जो वहां 10% छुपे रह गए वो क्या है, हिप्नोजॉइट्स हैं। तो देखा गया है यहां पर मीरोजॉइट्स जो ब्लड में आ गया तो इतना समय जो मॉस्किटो के बाइट करने के बाद लीवर में जाने के बाद दोबारा ब्लड में पहुंचने तक का मामला प्री इरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी कहलाता है। क्या कहलाता है, प्री इरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी कहलाता है। और यहीं पर एक टर्म और आएगा, exo erythrocytic schizogony. Exo erythrocytic schizogony तब कहते हैं जो हिप्नोजॉइड्स जो छुपे हुए, सोए हुए जो पड़े हुए हैं, वो जब दोबारा अपनी साइकिल यहाँ से लेकर के बाहर आएंगे तो उसको एक्सो इरिथ्रोसाइटिक कहा जाता है। जबकि यहाँ पर क्या रहे हैं, प्री इरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी। आप जानते होंगे लेकिन एक बार इसको समझना जरूरी है। खैर, जब ये मीरोजॉइट्स ब्लड में आ गए तो अब यहाँ से एक नई साइकिल शुरू हो रही थी जिसे हम एरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी कहते हैं। ये ब्लड में आने के बाद अब ब्लड को सिर्फ ट्रेवलिंग का रास्ता नहीं बनाता है, ये क्या कर रहा है, ब्लड में आ रहा है और ब्लड में अब आरबीसी के भीतर छुपेगा। जबकि स्पोरोजॉइट्स क्या था, वो घूमते टहलते लीवर तक जाना चाहता था, ब्लड को एक माध्यम के तौर पर इस्तेमाल किया था। लेकिन अब की बार क्या हुआ, ये ब्लड में आया, ब्लड में आने के बाद जब लीवर से वापस लौट करके जब ब्लड में आया है तो ये आरबीसी के भीतर घुसेगा और आरबीसी के भीतर अपने अगले साइकिल्स यानी अपने अगले लाइफ के फॉर्म्स में बदलने का ये प्रयास करता है। कौन कौन से फॉर्म होंगे, ये आरबीसी में आकर के ट्रोफोजॉइट्स में बदलेगा, ट्रोफोजॉइट्स फर्दर साइजॉन्ट्स और मीरोजॉइट्स के फॉर्म में। ये जो मीरोजॉइट्स हैं ये रिलीज किए जाते हैं और यही मीरोजॉइट्स चाहें तो दोबारा, बात समझ रहे हैं, ये दोबारा पीरियोडिसिटी कॉज कर सकते हैं। पीरियोडिसिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल, यानी ये ब्लड में मीरोजॉइट्स आए थे और वही मीरोजॉइट्स बन करके दोबारा ब्लड में ही अपनी साइकिल चलाते रहेंगे। इस तरीके से जो घटनाएं होती हैं ये आप समझ सकते हैं, ये इस तरीके से लगातार चलता रहेगा। और ये होता है एक एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी का पार्ट। इसी दौरान कुछ फॉर्म्स गैमेटोसाइट्स में बदलेंगे और ये मच्छर के द्वारा सक किए जाएंगे। तो मच्छर के लिए जो इन्फेक्टिव फॉर्म होता है वो गैमेटोसिटिक फॉर्म होता है, जबकि स्पोरोजोइट्स का जो फॉर्म था वो ह्यूमन के लिए इन्फेक्टिव फॉर्म था। याद रहेगा, इस तरीके से क्वेश्चन हमसे पूछे गए हैं। इन सारी घटनाओं को हम एक बार तेजी से रिकॉल करते हैं। यहाँ पर मॉस्किटो ने बाइट करने के दौरान अपने सलाइवरी ग्लैंड से स्पोरोजोइट्स को छोड़ दिया है। ये स्पोरोजोइट्स हेपेटोसाइट्स में पहुंचते हैं शाइजॉन्ट के स्टेज से गुजरते हुए। यहाँ पर मीरोजोइट्स को रिलीज किया जाता है। किससे रिलीज किया गया? मीरोजोइट्स को रिलीज किया गया। और यहाँ पर एरिथ्रोसाइट्स के भीतर इसके बाद ये घुसते हैं। क्यों? क्योंकि ये लीवर तक का जो मामला था ये प्री एरिथ्रोसिटिक साइकिल था। यहीं पर कुछ डॉर्मेंट पड़े रहेंगे, छुपे रहेंगे टेन परसेंट जो हिप्नोजॉइड्स के फॉर्म में रहेंगे, वरना साइजॉन्ट्स के बाद मीरोजोइट्स बाहर निकलेंगे और ये एरिथ्रोसाइट्स के भीतर एंटर करेंगे। पहले यहाँ पर न्यूट्रिएंट्स को खाएंगे और ये बदल जाते हैं अपने रिंग फॉर्म में। रिंग फॉर्म में बदलने के बाद ये और मैच्योर होते हैं और अपनी संख्या और अपने जो फॉर्म है उसमें परिवर्तन करते हुए ट्रोपोजॉइड्स के फॉर्म में बदलते हैं। ट्रोफोजॉइड्स लगातार मल्टीप्लाई करके साइजॉन्ट के स्टेज से गुजरते हुए दोबारा मीरोजॉइड्स में बदल जाएगा। तो यहां से निकला था मीरोजॉइड्स। फिर आप देख रहे हैं इससे अगर आप देखने की कोशिश करें तो लीवर से भी आपने देखा साइजॉन्ट के स्टेज के बाद मीरोजॉइड से निकला था। यहां पर भी आप देख रहे हैं साइजॉन्ट्स के बाद मीरोजॉइड से निकल रहे हैं, इसलिए कहा जाता है प्री इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी और यहां पर कहा जाता है एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी। तो यहां पर एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी के बाद भी मीरोजॉइड से निकले, यहां पर भी मीरोजॉइड से निकले, ये अंदर की ओर जाए गए रिंग फॉर्म इन्होंने बताया। और ये जो रिंग फॉर्म है अगर सिंगल है, क्योंकि इसे ब्लड फिल्म में हमें देखने को मौका मिलेगा, अगर सिंगल रिंग फॉर्म यहां पर मिला तो यह वाइवेक्स के मामले होंगे, जबकि मल्टीपल रिंग्स के फॉर्म अगर मिले तो वो प्लाज्मोडियम फैल्सिपेरम के लेवल पर देखने को मिलेगा। इसके बाद जब ये अपने नंबर को बढ़ाता हुआ इस तरीके से एरिथ्रोसिटिक साइकिल आप देख सकते हैं साइजोगोनी के स्टेज में इस तरीके से अपने नंबर्स को बढ़ा रहा होता है। ये एसेक्सुअल ब्लड का स्टेज होता है जिसमें से इस तरीके से चलते हुए स्टेज से कुछ गैमेटोसाइट में बदल जाते हैं, जिसमें कुछ फीमेल गैमेट्स के फॉर्म में और कुछ मेल गैमेट्स के फॉर्म में बदल जाते हैं। इसको गैमेटोगोनी की स्टेज कहा जाता है। तो जैसे इसे कहा गया एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी का स्टेज, वैसे ही इसे कहा जाता है गैमेटोगोनी का स्टेज, जिसमें इसी में से कुछ कन्वर्ट होकर के गैमेट्स के फॉर्म में आ जाते हैं। कुछ मीरोजोइट्स जो गैमेटोसाइट्स में बदल गए हैं, ये अब मॉस्किटो के लिए इन्फेक्टिव फॉर्म होंगे। सवाल यह है कि हम इसको कैसे रोक सकते हैं। अगर रोकने की बात है तो मैंने आपसे कहा ना कि जो इसके भीतर स्पोरोजोइट्स के प्रोटीन्स हैं उनके आधार पर एक वैक्सीन बनाई जा सकती है, ताकि जब ये एंटर करें उसी समय स्पोरोजोइट को पहचान करके मार दिया जाए, इतनी संख्या बढ़ाने का मौका ही ना मिले। वैक्सीनेशन का ये तरीका हो सकता है। वैक्सीनेशन का मॉडल कुछ ऐसा ही होगा जिसमें हम कोशिश कर सकते हैं स्पोरोजोइट्स के प्रोटीन के आधार पर। अब यहाँ जो ब्लड में जाने से पहले प्री इरिथ्रोसिटिक जो स्टेज है इसको खत्म करने के लिए कुछ ड्रग्स डिजाइन किए गए हैं, जिसमें प्राइमाक्विन देखा जाएगा। प्राइमाक्विन के बारे में तो प्राइमाक्विन लगभग हर एक फार्म को मारने का यहाँ पर कैपेबिलिटी रखेगा। वो चाहे प्री इरिथ्रोसिटिक हो, चाहे एरिथ्रोसिटिक फॉर्म्स हो, चाहे एक्सो इरिथ्रोसिटिक यानी जो छुपे हुए फॉर्म है वो हो, चाहे गैमेटोसिटिक फॉर्म है, सबको मारने की जिम्मेदारी हम देखेंगे प्राइमाक्विन की होगी। और इसी वजह से कहा जाता है अगर उसने गैमेटोसिटिक फॉर्म को अगर उसने डैमेज किया या मार दिया तो इसके कारण क्या होगा, ट्रांसमिशन रुक जाएगा। अगर उसने प्री इरिथ्रोसिटिक फॉर्म को डैमेज करने का प्रयास किया तो इसकी वजह से यहां पर नंबर्स मीरोजोइट्स के नहीं बढ़ने पाएंगे। इसका मतलब क्या होगा, ये प्रोफाइलैक्सिस के मामलों में दिया जा सकता है। जैसे अगर हमें डाउट है तो हम पहले से दे सकते हैं कि इतना नंबर बढ़ करके आरबीसी तक पहुंचने ना पाए, इस लेवल पर प्री इरिथ्रोसिटिक फॉर्म में यानी प्रोफाइलैक्टिकली भी प्राइमाक्विन का रोल हम देखेंगे। फिर यहीं पर हमने कहा कुछ हिप्नोजॉइड्स के फॉर्म में मीरोजॉइड्स छुपे हुए रहेंगे जो कई साल बाद होंगे, तो उनको भी अगर मारने की बात प्राइमाक्विन के द्वारा देखी जाए तो वो radical queer cure, radical therapy जब करते हैं, आप कहीं पर भी देखेंगे रेडिकल टर्म जब दिया है तो कंप्लीट सारे के सारे फॉर्म को, तो हम प्राइमाक्विन के द्वारा देखेंगे हिप्नोजॉइड्स तक को मारने की बात, और इसकी वजह से वो रेडिकल थेरेपी में इस्तेमाल किया जाता है। प्राइमाक्विन वास्ट लेवल पर काम करता है। इतना ही नहीं, एरिथ्रोसिटिक फॉर्म को भी वो, एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी वाले फॉर्म को भी वो सप्रेस कर सकता है। इसका मतलब क्या हुआ, वो यहां पर भी नंबर्स को बढ़ने नहीं देगा, क्योंकि हम जानते हैं जब ये मल्टीप्लाई कर रहे होते हैं तो इसके भीतर हिम हिमेजोइन में बदलेगा और वो जब रिलीज होते हैं तो फिर यहाँ पर वो जब रिलीज हो रहे होते हैं तो उसके कारण फीवर आता है। तो इसका मतलब ये है कि इस लेवल पर भी हम सप्रेस इसको कर दें तो भी प्रोफाइलेक्टिक लेवल पर हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखा गया है प्राइमाक्विन यहाँ पर भी काम करता है। गैमेटोसाइट्स पर जब काम करता है तो वो ट्रांसमिशन को रोकने में मदद करता है। तो प्राइमाक्विन का बहुत लंबा रोल रहा है और हम डिस्कस करेंगे प्लाज्मोडियम वाइवेक्स और प्लाज्मोडियम ओवेल के मामलों में हम किस तरीके से प्राइमाक्विन का इस्तेमाल होते हुए देखेंगे। इतना ही नहीं, जब फैल्सिपेरम के मामले होते हैं, malaria के मामले होते हैं, तो वहां पर भी गैमेटोगोनी के लिए यानी गैमेटोसिटिक फॉर्म को, malaria का गैमेटोसिटिक फॉर्म आप समझ सकते हैं ना, वो ट्रांसमिट ना होने पाए मॉस्किटो के भीतर, उसको रोकने के लिए प्राइमाक्विन का इस्तेमाल हम करेंगे। तो प्राइमाक्विन बड़े ही लेवल पर इस्तेमाल किया जाने वाला ड्रग है। आगे जब हम फार्मा में बात करेंगे तो देखेंगे कुछ ड्रग्स ऐसे होंगे जो इस इरिथ्रोसिटिक साइकिल पर ही मेनली फोकस करेंगे। प्राइमाक्विन के लेवल पर हमने सारी बात कही, लेकिन अभी से ही देखें कुछ ऐसे ड्रग्स होंगे जो इस इरिथ्रोसिटिक साइकिल पर ही पूरा का पूरा फोकस करते हुए काम करेंगे। और इसमें दो तरीके से ड्रग डिजाइन किए गए हैं, कुछ बहुत तेजी से काम करते हैं और कुछ ऐसे होंगे जो स्लोली एक्ट करेंगे। तो इस लेवल पर हम काम होते हुए देखेंगे। इसमें कितने ड्रग्स आएंगे, क्या क्या उनका नाम होगा, आगे हम इन सारी चीजों पर डिस्कस करेंगे। यहाँ पर देखें तो जो मेल और फीमेल गैमेट्स हैं, इन्हें मैंने आपसे कहा ना, इसमें से कुछ फॉर्म ऐसा होगा जो निकल करके आएगा जिसको प्राइमाक्विन के द्वारा हमने कहा कि उसे रोका जा सकता है। खैर, मॉस्किटो ने लिया, मॉस्किटो के भीतर आएंगे, ये मॉस्किटो के भीतर आने के बाद ये अपने आप को और मेच्योर होंगे। आप देखें यहाँ पर गैमेटोसाइट्स अभी इमेच्योर थे, मॉस्किटो के भीतर जाने के बाद ये प्रॉपर मेच्योर हो जाते हैं मेल और फीमेल गैमेट्स के रूप में, और ये आपस में फर्टिलाइज करते हैं, जिसके बाद जाइगोट्स का फॉर्मेशन होता है। और फिर ये मोटाइल उकाइनिट का फॉर्म बनाता है, जो मोटाइल जाइगोट का फॉर्म उकाइनिट कहलाता है। ये पेनिट्रेट करता है स्टमक की दीवारों में, जहां पर इसका फर्टिलाइजेशन हुआ था। आप देखें, इसको सक करने के बाद जब ये लेता है तो मॉस्किटो में वहां पर स्टमक के भीतर इसका फर्टिलाइजेशन हुआ और ये मोटाइल जाइगोट ऊकाइनिट कहलाता है। ये स्टमक की दीवारों पेनिट्रेट करके वहां पर Oocyst का फॉर्म बनाता है, अपने नंबर्स को और काफ़ी बढ़ाता रहता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान अपने नंबर्स को बढ़ाता रहता है और अपने फॉर्म को चेंज करता है स्पोरोजोइट्स के तौर पर, जो स्पोरोजोइट्स इसके सैलिवरी ग्लैंड में पहुंच जाते हैं। सैलिवरी ग्लैंड्स में पहुंचने के बाद ये इन्फेक्ट करते हैं हमें। तो यहाँ पर हम लोगों ने जो इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी में देखा था, ब्लड ब्लड के आरबीसी में आया, आरबीसी में आने के बाद रिंग फॉर्म, रिंग फॉर्म के बाद ट्रोफोजाइट्स, ट्रोफोजाइट्स के बाद साइजॉन, साइजॉन्स के बाद मीरोजाइट्स, मीरोजाइट्स दोबारा अपनी पीरियोडिसिटी करा सकता है। और जितनी बार ये आरबीसी रप्चर होकर के मीरोजाइट्स बाहर रिलीज होंगे उतनी बार फीवर आएगा। तो कितना लंबा ये साइकिल जाएगा एरिथ्रोसिटिक साइकिल, उसके आधार पर हम देखते हैं फीवर का पैटर्न। जैसे प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, फैल्सिपेरम और ओवेल में ये साइकिल जब यहाँ पर आरबीसी फट करके मीरोजाइट्स निकल रहे होते तो इस फॉर्म तक, जैसे एक आरबीसी के भीतर मीरोजाइट्स घुसा, वो घुस करके ring form, trophozoites, schizonts, merozoites बन करके फिर फटा, फटने के बाद इसके भीतर जो हिमोजोइंस होते हैं, हिम से हिमोजोइंस जो बना होता है वो रिलीज हो रहा होता है। वो हिमोजोइंस जो रिलीज होते हैं वो टॉक्सिक होते हैं, जिसके कारण फीवर आएगा। और ये जो साइकिल चल रही होती है फोर्टी एट आवर्स की होती है, किसमें? वाइवैक्स, ओवेल और फैल्सिपेरम में। इसका समय 72 आवर्स का हो सकता है MALARIA के मामलों में, लेकिन बाकी सभी में वाइवैक्स, ओवेल और फैल्सिपेरम में ये 48 आवर्स का होता है। इसीलिए हर तीसरे दिन 48 आवर्स के बाद फीवर का यहाँ प्रेजेंस देखने को मिलेगा। जब मेरोजोइट्स रिलीज होते हैं तो उसी के साथ आरबीसी के भीतर पड़ा हुआ हिम से बना हुआ हिमोजोइन जो एक टॉक्सिक मटेरियल होता है वो रिलीज हो रहा होता है। इस दौरान कुछ गैमेटोसाइट्स भी रिलीज होते हैं जो मच्छर के द्वारा सक किए जाएंगे। अब सवाल ये पूछा गया है प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, MALARIA और ओवेल के मामलों में जब हम ब्लड के फिल्म देखेंगे, ब्लड के स्मीयर बनाते हैं, थिन ब्लड स्मीयर बनाते हैं। एक्चुअल में क्या होता है कि हमें लैब में देखने को मौका मिला ना, हम थिक स्मीयर जब बनाते हैं तो उस दौरान हम जानने का प्रयास करते हैं कितना लोड है, कितना ज़्यादा संख्या में प्लाज्मोडियम अवेलेबल है, उसके बारे में जानने का प्रयास करते हैं। लेकिन अगर हम स्पीशीज को देखना चाहते हैं तो थिन स्मीयर बनाने का प्रयास करते हैं और देखते हैं ओवेल, वाइवैक्स और MALARIA के मामलों में हमें ट्रोफोजॉइट्स भी मिल जाता है, हमें गैमेटोसाइट्स भी मिल जाते हैं, हमें साइजॉन्स भी मिल जाता है। इस बात को ध्यान से समझना, सारे फॉर्म्स जो ब्लड के भीतर चल रहे सारे फॉर्म्स हमें मिल जाते हैं, ट्रोफोजॉइट्स, साइजॉन्ट्स या फिर गैमेटोसाइट्स के फॉर्म, ये सारे देखने को मिल सकते हैं। लेकिन फैल्सिपेरम में हमें जनरली गैमेटोसाइट्स ही सिर्फ देखने को मिलता है। ऐसा क्यों? या फिर बहुत ज्यादा होगा तो रिंग फॉर्म हमें देखने को मिल सकता है। फैल्सिपेरम के मामलों में ट्रोफोजॉइट्स और साइजॉन फॉर्म देख पाना पॉसिबल नहीं होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि फैल्सिपेरम के मामलों में देखा गया वो डीप कैपिलरीज में जा करके डीप कैपिलरीज में जा करके आरबीसी के भीतर अपने आप को मल्टीप्लाई कर रहा होता है, जबकि जो इसकी गैमेटोसिटिक फॉर्म जब बन जाते हैं, अंदर घुसा, अपने सारे फॉर्म सारे अंदर तैयार कर लिए, जब गैमेट्स के फॉर्म हुए तो ये सुपरफिशियल वेसल्स में पहुंचता है। इस वजह से सुपरफिशियल वेसल से जब हम सैंपल लेते हैं तो उसमें हमें गैमेटोसाइट्स सिर्फ और सिर्फ फैल्सिपेरम के मामले में देखने को मिलता है। इस पर बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया है, जबकि बाकी सभी में ऐसा नहीं तो वो डीपर वेसल्स में स्पेशली इन्वॉल्व नहीं करते हैं। इस वजह से वाइवैक्स, MALARIA और ओवेल में जब हम देखने का प्रयास करते हैं थिन फिल्म में तो ट्रोफोजॉइट्स, शाइजॉन्ट्स और गैमेटोसाइट्स देखने को मिल सकते हैं, लेकिन फैल्सिपेरम के मामलों में हमें रिंग फॉर्म और गैमेटोसाइट यही दो फॉर्म देखने को मिलते हैं। एम्स में इसी पर लेकर क्वेश्चन पूछा गया, why schizont and late trophozoites stages of Plasmodium falciparum not seen in peripheral blood smear. तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इस वजह से होता है क्योंकि ये अडहेयर हो जाते हैं capillary endothelium of internal organs और केवल और केवल बाहर जो निकलता है वो रिंग फॉर्म निकलेगा। और आप देखेंगे फैल्सिपेरम में मल्टीपल रिंग्स हमें देखने को मिलेंगे और गैमेटोसिटिक फॉर्म ही हमें देखने को मिलेगा। और नीट 2020 में रिंग फॉर्म पर आधारित क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर मल्टीपल रिंग फॉर्म आप देख सकते हैं, ये कहीं ना कहीं हमें प्लाज्मोडियम फैल्सिपेरम के बारे में जानकारी दे रहा है। एक और इमेज में हम रिंग फॉर्म को देख सकते हैं। इस तरीके से इमेज दिखाते हुए क्वेश्चन पूछा गया था, मल्टीपल रिंग फॉर्म अगर है तो ये प्लाज्मोडियम फैल्सिपेरम से रिलेटेड मामला हो सकता है। इसके अलावा इसके गैमेटोसाइट्स भी बड़े स्पेसिफिक होते हैं, इस पर हम आगे अभी आपके साथ डिस्कस करेंगे कैसे पहचान किया जा सकता है, इन सारी चीज़ों पर हम बात करेंगे। देखा गया है जो मीरोजोइट्स एंटर किए रिंग फॉर्म के बाद ट्रोफोजोइट्स में बदलते हैं, ट्रोफोजोइट्स के बाद क्लिनिकल फीचर्स आने शुरू हो जाते हैं। यहाँ पर एक टर्म पूछा जाता है, रेक्रूडेसेंस MALARIA क्या होता है और रिलैप्स MALARIA क्या होता है। तो रिलैप्स MALARIA के मामले प्लाज्मोडियम वाइवैक्स और ओवेल के मामलों में देखने को मिलते हैं, जिसमें हिप्नोजॉइड्स की दोबारा एक्शन में आने के बाद रिलैप्स MALARIA होता है। ये रेक्रोडिसेंस MALARIA जो ANTI-MALARIAL DRUGS के दिए जाने के बाद जो ट्रोफोजॉइड्स को टारगेट करते हैं, उनमें अगर ट्रोफोजॉइड्स पूरी तरह समाप्त नहीं होते हैं तो दोबारा अपनी संख्या बढ़ा सकते हैं, जिसके कारण सेकेंड एपिसोड्स डेवलप होते हैं जो रेक्रोडिसेंस MALARIA के मामलों के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इस बात को समझने की कोशिश करें। मान लीजिए हमने ANTI-MALARIAL DRUGS दिया, 100% ट्रोफोजॉइड्स को हमने क्लियर कर दिया, तो फिर कोई रिस्क की बात नहीं है। लेकिन ड्रग अगर हमने दिया और वो शॉर्ट एक्टिंग है, तेजी से काम किया, सबको कवर नहीं कर पाया, सबको मार नहीं पाया, जो आज आगे चल करके हम देखेंगे आर्टेमिथर जैसे ड्रग्स के मामलों में, आर्टेमिसिन जो ड्रग्स होते हैं उनके मामलों में देखेंगे बहुत फास्ट एक्टिंग होते हैं, बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए काम करते हैं, इस वजह से पूरे के पूरे ट्रोफोजॉइड्स क्लियर नहीं हो पाते हैं। तो इस वजह से अगर 1-2% भी बचा रह गया तो वो अपनी नंबर्स बढ़ा करके सेकेंड एपिसोड्स क्रिएट कर सकता है। इसीलिए हम ACT artesunate combination therapy के मामलों में देखेंगे, आर्टिसुनेट जो ड्रग्स होते हैं वो शॉर्ट एक्टिंग होते हैं, फास्ट काम करते हैं, वो तो अच्छी बात, लेकिन रेक्रोडेसेंस को रोकने के लिए कुछ और ड्रग भी इस्तेमाल किया जाता है कि ये जो बचा हुआ पार्ट है, जो वन टू टू परसेंट जो रिमेनिंग पार्ट है उसको क्लियर किया जा सके, जिसके कारण सेकेंड एपिसोड ना होने पाए। इस तरीके के मामले जो रेक्रोडेसेंस के मामले देखे गए वो MALARIA और फैल्सिपेरम के लेवल पर देखे गए हैं। फैल्सिपेरम के मामलों में रेक्रोडेसेंस देखा गया है। अब हम लोग ने यह भी देखा कि एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी, जिसमें मेरोजोइट से नंबर बढ़ते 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 ट्रोफोजोइट्स साइजोन्ट फिर मेरोजोइट्स निकलते हैं। मैंने आपको बताया ना साइकिल घूमती रहती है। ये 48 आवर्स में सर्किल पूरी होती है, इसके कारण तीसरे दिन में, जिसके कारण टर्शियन MALARIA के मामले 48 आवर्स के बाद हमें इसमें देखने को मिलेगा। एक बात और हमने देखा, हिप्नोजाइट्स में जो ओवेल और वाइवेक्स के मामले में होते हैं वो फैल्सिपेरम में नहीं होते। तो हिप्नोजाइट्स हमें वाइवेक्स, ओवेल और MALARIA के कुछ मामले में हो सकते हैं। मेनली वाइवेक्स और ओवेल में ही होते हैं। वाइवेक्स और ओवेल में हिप्नोजाइट्स पाए जाते हैं जो रिलैप्स MALARIA का कारण बनते हैं। ध्यान रहे ये पीवी एंड पीओवी यानी वाइवेक्स एंड ओवेल ये रिलैप्स MALARIA का कारण बनते हैं। हिप्नोजाइट्स की वजह से होते हैं। हिप्नोजाइट्स फैल्सीफार्म जो प्लाज्मोडियम फैल्सीपैरम है उसमें हिप्नोजाइट्स नहीं होता है, इस वजह से रिलैप्स नहीं होता, उसमें रेक्रोडेसेंस जैसे मामले देखने को मिलते हैं। प्लाज्मोडियम मलेरी में ये जो साइकिल है एरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी वो 72 आवर्स में पूरी होती है, इस वजह से क्वार्टन MALARIA के मामले होते हैं। जबकि प्लाज्मोडियम नॉलेसाई के मामलों में जो मंकी MALARIA होता है उसमें 24 आवर के बाद ही ये साइकिल पूरी हो जाती है। अब हम लोगों ने देखा था वाइवेक्स, ओवेल और MALARIA के मामलों में हिप्नोजाइट्स की वजह से जो लीवर में छुपा हुआ फॉर्म 10% मीरोजोइट्स का जो छुपा हुआ फॉर्म हिप्नोजाइट्स के रूप में था, वो जब दोबारा एक्टिव होता है तो रिलैप्स आते हैं। लेकिन ध्यान रहे वो इसलिए होता है क्योंकि मच्छर ने काटा, वो ब्लड के थ्रू लीवर तक गया, लीवर में मल्टीप्लाई किया, वहां पर थोड़ा छुपा रहा। लेकिन क्या होगा अगर डायरेक्ट ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया जाए और उस ब्लड ट्रांसफ्यूजन में वाइवेक्स, ओवेल या MALARIA के फॉर्म हो, और आमतौर पर जब ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया जाता है ना तो उस समय ट्रोफोजोइट ही होता है। आपने देखा था ना ब्लड में क्या होता है, ब्लड में मेरोजोइट्स जब एंटर करता है रिंग फॉर्म, रिंग फॉर्म के बाद ट्रोफोजोइट्स ही होता है। और ट्रोफोजोइट्स अगर वहां पर है तो इसका मतलब जो लीवर में जाकर के मल्टीप्लाई करने का स्पोरोजोइट्स का स्कोप था वो खत्म हो जाता है। इसका मतलब सीधे अगर ब्लड ट्रांसफ्यूजन होता तो ट्रोफोजोइट्स ही पहुंचता और वो अपनी साइकिल पूरा कर रहा होता है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ब्लड ट्रांसफ्यूजन के बाद MALARIA होता है तो उसमें हिप्नोजोइट्स वाले स्टेज नहीं होते हैं, इसमें रिलैप्स जैसे मामले नहीं देखने को मिलेंगे। तो सवाल पूछा जाता है, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया है, रिलैप्स कब नहीं होगा? जब ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया जाता है। तो मॉस्किटो जब ह्यूमन को काटता है तो स्पोरोजोइट्स की बाइट होने के कारण लीवर में जाकर के छुपने का रास्ता होता है, लेकिन जब ह्यूमन से ह्यूमन को ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया जाए जिसमें ट्रोफोजोइट्स जाते हैं जो सीधे एरिथ्रोसाइटिक साइकिल को चलाना शुरू कर देंगे, तो उसमें हिप्नोजोइट्स नहीं होगा, उसमें रिलैप्स नहीं होगा। इसका मतलब ओवेल, वाइवेक्स और MALARIA में रिलैप्स नहीं पॉसिबल है। कब? जब ब्लड ट्रांसफ्यूजन होगा। नीट में पूछा गया question, recrudescence are seen in which malaria? तो आपको पता ना प्लाज्मोडियम फैल्सिपेरम के मामलों में होता है। रिलैप्स किसमें देखने को मिलता है? वाइवेक्स एंड ओवेल में। रेक्रोडेसेंस किसमें देखने को मिलता है? कई बार ये सवाल पूछा गया फैल्सिपेरम में। अब यहाँ पर इमेजेस को लेकर के क्वेश्चन पूछा गया, जैसा मैंने अभी आपको बताया था प्लाज्मोडियम फैल्सिपेरम के मामलों में मल्टीपल रिंग फॉर्म हमें देखने को मिला था। सिंगल रिंग वैसा ही देखने को बार बार मिले तो वो वाइवैक्स का मामला होता है। गैमेटोसाइट्स, मैंने आपसे कहा था ना प्लाज्मोडियम फैल्सिपेरम में अगर हम ब्लड फिल्म में देखें तो वहां बनाना शेप गैमेटोसाइट्स देखने को मिल सकते हैं। अगर इस तरीके का इमेज पूछा जाए तो वो सीधे तौर पर banana shaped gametocytes Plasmodium falciparum के मामलों में देखने को मिलते हैं। जबकि बैंड शेप का यहाँ पर ट्रोफोजॉइट्स कहाँ पर देखने को मिलेगा? बैंड शेप का ट्रोफोजॉइट्स ये प्लाज्मोडियम मलेरी में देखने को मिलता है। कई बार एम्स में इस पर आधारित डायरेक्ट क्वेश्चन ही पूछा गया है, बैंड अक्रॉस द एरिथ्रोसाइट्स वो कहाँ मिलता है? तो ट्रोफोजॉइट्स के फॉर्म में देखने को मिलता है। प्लाज्मोडियम मलेरी के एरिथ्रोसाइट्स के भीतर डेवलप हुए ट्रोफोजॉइट्स में एक बैंड शेप हमें देखने को मिलता है और इसे इमेज में पहचानना जरूरी है। इस इमेज में हम देख सकते हैं फैल्सीफॉर्म में मल्टीपल रिंग फॉर्म, देख रहे हैं रिंग फॉर्म। जबकि बहुत अच्छे से पहचानना है तो मलेरी में जो हमने कहा था बैंड अक्रॉस द, यहाँ पर ट्रोफोजॉइट्स हमें देखने को मिल रहा है बैंड, उसके बारे में देखना होगा। बाकी सभी में single ring form, multiple ring form, और चूंकि इंडिया में कॉमन है फैल्सीफार्म, फैल्सीपेरम, तो उसके लेवल पर हमें सोचना होगा। यह क्वेश्चन लगातार पूछा गया है, मलेरिया में बैंड देखने को मिलता है। कई बार वाइवैक्स के मामलों में शाइजॉन्ट की पहचान करने को भी दिया जा सकता है। तो आप देख सकते हैं बड़ा सा आरबीसी हो गया है और उसके भीतर इतना बड़ा सा ये अलग सा स्पेश, स्पेशली हमें देखने को मिलता है। तो ये साइजॉन्ट फॉर्म है जो कि वाइवैक्स के लेवल पर हमसे पूछा जा सकता है। तो किसमें क्या पूछा जाएगा? रिंग फॉर्म पूछा जाएगा तो फैल्सीफॉर्म, फैल्सीपैरम के लेवल पर पूछा जाएगा। अगर बैंड के लेवल का इस तरीके की पहचान करने को बोलेगा तो वो मलेरी में होगा। इस तरीके का बड़ा सा आरबीसी बड़ा हो चुका होगा और उसके भीतर इस तरीके के शेप होंगे तो वो साइजॉन्ट होगा जो प्लाज्मोडियम वाइवैक्स का होगा। और यहाँ पर गैमेटोसाइट्स के लेवल पर आप देख सकते हैं बनाना के शेप का अगर कुछ मिलता है तो वो प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम में होता है। ये कई बार हमसे इमेज बेस्ड क्वेश्चन पूछे गए हैं, पीजीआई, नीट, एम्स में पूछे गए हैं। Multiple rings, single ring, banana shaped gametocytes, trophozoites में बैंड्स अक्रॉस द एरिथ्रोसाइट्स कहां पर देखने को मिलेंगे। और ओवरऑल जो हमने अभी तक देखा लाइफ, लाइफ साइकिल में फोर स्टेजेस, जिसमें ह्यूमन में जो फोर स्टेज हो रहे होते हैं उनमें पहला प्री एरिथ्रोसाइटिक था, यानी आरबीसी में घुसने से पहले लीवर में पहुंचा, लीवर के पैरेन्काइमा सेल में स्पोरोजोइट्स, साइजॉन्ट्स, फिर मीरोजोइट्स में बदला, और उसके बाद एरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी हुआ जिसमें मीरोजोइट्स रिंग फॉर्म, यहाँ पर आपको पता ना एरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी में क्या मीरोजोइट्स आरबीसी के भीतर बहुत सारे स्टेज से कौन कौन सा रिंग फॉर्म, ट्रोफोजोइट्स, साइजॉन्ट, फिर मीरोजोइट्स बदल देता है। गैमेटोगोनी में देखा कुछ मीरोजोइट्स गैमेटोसाइट्स में बदल गए थे, और एक्सोएरिथ्रोसाइटिक के दौरान हमने देखा कुछ मीरोजोइट्स शांत फॉर्म में पड़े रहते हैं, वो ओवेल और वाइवेक्स के मामले में देखा था। वो बीच में जब अपने आप को मल्टीप्लाई कर रहे होते उसी दौरान टेन परसेंट जो स्पोरोजोइट्स जो हिप्नोजोइट्स के रूप में डॉर्मेंट स्टेट में पड़े रहते हैं, जो रिलैप्स ऑफ malaria के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। रिलैप्स सालों के बाद भी हो सकता है, ये बात हमने देखा। एम्स में पूछा गया question infective form of mosquito in Plasmodium falciparum, तो आप जानते हैं यहाँ पर इन्फेक्टिव फॉर्म ऑफ मॉस्किटो, तो मॉस्किटो के लिए इन्फेक्टिव फॉर्म गैमेटोसाइट्स होता है। अगर इन्फेक्टिव फॉर्म ऑफ ह्यूमन बोला जाए तो वो स्पोरोजोइट्स होगा। इसका मतलब ये स्टेटमेंट बहुत ध्यानपूर्वक हमें समझना। इन्फेक्टिव फॉर्म फॉर मैन या ह्यूमन वो स्पोरोजोइट्स होते हैं, infective form for mosquito gametocyte होता है। अब मॉस्किटो के भीतर क्या हो रहा होता है, जो सेक्सुअल साइकिल चल रही होती है, जो स्पोरोगोनी हो रही होती है, उसको देख लेते हैं। तो जो मेल और फीमेल गैमेटोसाइट्स आए वो ब्लड में जब दोबारा जब सक कर रहा होता है तो मॉस्किटो के फीमेल मॉस्किटो के भीतर ये आ जाते हैं और स्टमक में पहुंच करके ये मैच्योर अपने गैमेटिक मीन्स गैमेट में बदल जाते हैं और आपस में फर्टिलाइज करके जाइगोट्स में बदल जाते हैं और वहाँ से मोटाइल जाइगोट के फॉर्म में ऊकाइनीट के फॉर्म में आ जाते हैं और ये स्टमक की दीवारों को पेनिट्रेट करके वहाँ पर ऊसाइट्स में बदल जाते हैं, अपनी संख्या को बढ़ाते रहते हैं, जो स्पोरोगोनी का फॉर्म कहलाता है। वहाँ से जब ये Oocyst के भीतर जब अपने आप को मल्टीप्लाई करते रहते हैं तो ये स्पोरोजोइट्स के फॉर्म में आ जाते हैं और अपनी संख्या बढ़ा चुके होने के बाद ये वहाँ से रप्चर करके सलेवरी ग्लैंड में पहुँचते हैं, जहाँ पर ये स्टोर कर लिए जाते हैं। एक बार यहाँ पर देख सकते हैं जब मॉस्किटो सक करता है तो किस तरीके से मेल और फीमेल गैमेट इसके स्टमक में पहुँचते हैं। ये देखें, ये अभी इमेच्योर थे, ये मैच्योर जब मैच्योर फॉर्म में पहुंचते हैं तो उसके बाद इनके बीच में फर्टिलाइजेशन होता है। फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट, जाइगोट के बाद उकाइनीट बनता है जो motile flagella sorry motile zygote कहला सकता है। ये मोटाइल जाइगोट स्टमक की दीवारों को पेनिट्रेट करता है। पेनिट्रेट करने के बाद यहाँ पर Oocyst फॉर्म करता है। आप देखें ये Oocyst का फॉर्मेशन कर लिया और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बाद लगातार अपनी संख्या बढ़ाता रहेगा। तो लोअर लाइफ फॉर्म्स में ये देखा गया है वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के साथ ही साथ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी कर सकते हैं, जो यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। ये लगातार अपने नंबर्स बढ़ाता रहता है और Oocyst के भीतर लगातार नंबर बदलते हुए, अपने नंबर बढ़ाते हुए यहाँ पर ये स्पोरोजोइट्स के फॉर्म में आता है और एक समय ऐसा आएगा कि ये Oocyst रप्चर कर जाता है और ये उसके सलेवरी ग्लैंड्स में जाकर के स्टोर हो जाता है। वहाँ से सलाइवा के थ्रू जब ये पंक्चर करेगा हमारे स्किन को तो ये स्पोरोजोइट्स छोड़ दिए जाएंगे। तो route of transmission of malaria, तो इन्फेक्टेड फीमेल एनाफिलीज जब बाइट करती है तो स्पोरोजोइट्स को छोड़ती है, ये बात हमने देखा। इसके अलावा ब्लड ट्रांसफ्यूजन या माँ से फीटस में भी ये जा सकता है। माँ को अगर malaria पैरासाइट उसके बॉडी में है तो फीटस को जा सकते हैं। इसके अलावा कंटामिनेटेड सिरिंज के द्वारा भी ये जा सकता है। तो यहाँ पर जब ये जाता है तो ट्रोफोजोइट्स पहुंचते हैं और वो malaria कराते हैं, यानी इसमें रिलैप्स के चांसेस नहीं होंगे। नीट में पूछा गया क्वेश्चन रहा, एम्स में यही पूछा गया है। Transfusion associated malaria has a shorter incubation period. Shorter क्यों? क्योंकि उसे लीवर में नहीं जाना है, वो ट्रोफोजोइट से डायरेक्ट पहुंचा, उसे केवल मल्टीप्लाई करके अपने आप को एरिथ्रोसिटिक साइकिल में ही जाना होता है, प्री एरिथ्रोसिटिक साइकिल का कोई मामला नहीं होता। इस वजह से यहाँ पर ट्रांसफ्यूजन एसोसिएटेड malaria में शॉर्टर इंक्यूबेशन पीरियड देखने को मिलता है। malaria कैरियर में मेनली क्या देखने को मिलेंगे, तो वहां पर अगर malaria कैरियर्स में देखने की कोशिश करें तो वहां गैमेटोसाइट्स मेनली हमें देखने को मिलते हैं। अब कैसे हम यहाँ पर ड्रग्स की डिजाइनिंग करेंगे और हमारे पास प्लाज्मोडियम वाइवैक्स और ओवेल के मामलों में क्या-क्या उपाय हो सकते हैं। तो हमने देखा मॉस्किटो ने बाइट किया, स्पोरोजोइट्स ब्लड के थ्रू लीवर में पहुंचे, लीवर में वो जा करके स्पोरोजोइट्स शाइजॉन्ट्स फिर मेरोजोइट्स में बदले। इसी दौरान 10% जो स्पोरोजोइट्स वहां पहुंचे थे वो हिप्नोजॉइड्स के रूप में बदल जाते हैं। तो यहाँ पर ये छुपे हुए फॉर्म में बदले रहें, पड़े रहते हैं, जो बाद में चल करके दोबारा अपनी साइजोगोनी कराते हैं, जो एक्सो एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी कहलाता है। इसमें अधिकतर मामले जो शाइजॉन से होते हुए मेरोजॉइड्स से होते हुए मेरोजॉइड्स ब्लड में आ जाता है, ये सारी चीज़ें हम जानते हैं। तो यहाँ पर प्री इरिथ्रोसिटिक साइकिल को अगर हमें समाप्त करना है, ये जो प्री इरिथ्रोसिटिक अभी ब्लड में नहीं आया है, ब्लड से लीवर तक पहुंचा है, तो इसको अगर रोकना है तो प्राइमाक्विन हम दे सकते हैं। इसके अलावा हम टेट्रासाइक्लिन दे दें, प्रोगुआनिल भी दे सकते हैं। प्रोगुआनिल या टेट्रासाइक्लिन जो दिए जाते हैं वो फैल्सीपेरम के लिए दिए जाते हैं, जबकि प्राइमाक्विन जब हम देते हैं तो सारे स्पीशीज़ में ये काम करता है। तो प्री इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी को रोकने का यही तरीका है। हमने देखा कि मेरोजॉइड्स ब्लड में आया, ये ब्लड में इन्फेक्ट करने के बाद ट्रोफोजाइट्स में बदलेगा। ट्रोफोजाइट्स से पहले रिंग फॉर्म था, रिंग फॉर्म से ट्रोफोजाइट, ट्रोफोजाइट से शाइजॉन्ट, साइजॉन्ट आप समझ सकते हैं ना, ये जो ट्रोफोजाइट्स हैं ये साइजॉन्ट। तो यहाँ से क्लिनिकल MALARIA का फॉर्म आनी शुरू है, क्योंकि हिम हिमोजोइन में बदलना शुरू हो जाता है। साइजॉन्ट, साइजॉन्ट से ये मेरोजॉइट्स बनेंगे। मेरोजॉइट्स जब फट करके आरबीसी से निकलते हैं तो यही पीरियडिसिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। आप समझ गए ना, 48 आवर्स या 72 आवर्स, 72 आवर्स MALARIA के मामलों में होता है ये साइकिल चलने में, और जबकि ओवेल, वाइवैक्स या फिर फैल्सीपेरम में 48 आवर्स लगता है। तो ये पीरियोडिसिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होने वाली जो बात है, मेरोजाइट से मेरोजाइट्स तक का ये साइकिल जो चल रहा होता है ये समय लेता है, और इसको अगर हम रोकना चाहते हैं और इसी में से कुछ साइजॉन्ट्स के फॉर्म में से जब मेरोजाइट्स में बदले, कुछ जो है गैमेटोसाइट्स में बदलेंगे, ये बात भी हम लोगों ने देखा। और अगर हम रोकना चाहते हैं एरिथ्रोसिटिक साइकिल को, तो हमारे पास कुछ ड्रग्स हैं जो इसी एरिथ्रोसिटिक साइकिल को रोकने के लेवल पर बनाए गए। इसमें कुछ फास्ट एक्टिंग ड्रग्स होंगे, अभी हम उनके बारे में डिस्कस करेंगे, कुछ स्लो एक्टिंग ड्रग होंगे। ये एरिथ्रोसिटिक साइकिल को चेक करते हैं, जिसके कारण क्लिनिकल MALARIA के जो फॉर्म होते हैं उसको रोकने में मदद मिलता है। तो क्लिनिकल MALARIA इसलिए होता है क्योंकि हम अगर ट्रोफोजाइट्स को ख़त्म कर दें तो आप समझ सकते हैं जो तेज़ी से वहाँ पर बन रहा है हिमोजोइंस होंगे, उनको, उनके फॉर्मेशन को रोका जा सकता है। हिम से हिमोजोइन नहीं बनेंगे और बाकी जो नंबर जो मल्टीप्लाई हो रहा है आरबीसी के भीतर उसको रोका जा सकता है। और ज़्यादा से ज़्यादा जो फोकस जब हम एरिथ्रोसिटिक साइकिल को रोकने का करते हैं तो उसमें फास्ट लेवल पर कौन से ड्रग काम करते हैं, स्लो लेवल पर कौन से ड्रग काम करते हैं, उनके बारे में हमें पढ़ने का मौका मिलेगा। और अगर एरिथ्रोसिटिक साइकिल को, स्टेज को अगर हम रोकने का प्रयास कर रहे हैं तो क्लिनिकल MALARIA का मामला यहाँ पर देखने को मिलता है। तो इसमें फास्ट एक्टिंग, स्लो एक्टिंग अभी डिस्कस होगा। रेडिकल जो क्योर होता है वो कब होगा, जब हम रिलैप्स तक को रोकने का प्रयास करें, यानी हिप्नोजॉइड्स को रोकने का प्रयास करें। इसका मतलब क्या हुआ, हम वहाँ पर बहुत बड़े लेवल पर, यानी जो क्लिनिकल फॉर्म है उसको तो रोकने का प्रयास करेंगे ही, साथ ही एक्सो एरिथ्रोसिटिक यानी जो हिप्नोजॉइड्स छिपे हुए हैं सबको मारने का प्रयास करें, तो वो रेडिकल थेरेपी होती है। इस पर भी बात करेंगे। और गैमेटोसाइट्स, गैमेटोसाइट्स वाला जो फॉर्म जो तैयार हो रहा है उसको गैमेटोगोनी कहते हैं। तो इसमें प्राइमाक्विन यहाँ पर भी काम करता है। मैंने आपसे कहा ना, प्राइमाक्विन इस पर भी काम करेगा, इस पर भी काम करेगा, प्री इरिथ्रोसिटिक पर भी काम करेगा, गैमेटोगोनी वाले फॉर्म पर भी काम करेगा। और यहाँ पर देखते हैं गैमेटोगोनी पर काम करने के लिए प्राइमाक्विन और आर्टेमिसिनिन्स वो काम करते हैं। ये सभी लेवल पर काम करने वाले तरीके हैं प्राइमाक्विन के, तो हमें पता ही है। और सभी स्पीशीज पर इसका काम होता है। क्लोरोक्विन के अगर हम थेरेपी देते हैं तो वो सिर्फ प्लाज्मोडियम वाइवैक्स के गैमेटोसाइट्स को रोक पाता है। तो प्लाज्मोडियम वाइवेक्स के गैमेटोसाइट्स को रोकने की बात हम क्लोरोक्विन की थेरेपी के द्वारा देखते हैं। जबकि अगर हम ब्लाइंडली कोई ड्रग डिजाइन करना चाहते, देना चाहते हैं, तो प्राइमिक्विन हम दे सकते हैं जो गैमेटोसाइट्स के ट्रांसमिशन को रोकेगा। इसका मतलब क्या हुआ, डिजीज का ट्रांसमिशन चेक करना है तो गैमेटोसाइट्स को टारगेट किया जा सकता है। सवाल यह है कि प्रोफाइलैक्सिस के लेवल पर क्या करें, तो प्रोफाइलैक्सिस पर हमारे दो तरीके हो सकते हैं। एक तो प्रो इरेथ्रोसिटिक जो लीवर के भीतर चल रहा मामला होता है उसको रोक दिया जाए तो इसे कॉजल प्रोफाइलैक्सिस कहा जाता है। मतलब ये जो कॉज होने वाला है उसको रोकने की बात हम करेंगे तो वो प्रो इरेथ्रोसिटिक फॉर्म होता है। जबकि सप्रेसिव तब कहते हैं जब साइकिल में आ चुका मेरोजोइट्स है और उसको हम चाहते हैं बहुत जल्दी जल्दी ना निकलने पाए, तो सप्रेसिव होगा तो वो इरेथ्रोसिटिक साइकिल को टारगेट करेगा, यानी आरबीसी को रप्चर करने से पहले ही हम उस पर काम करेंगे। तो ये प्रोफाइलैक्सिस के मामलों में यही दो हमारे टारगेट होते हैं। नीट में पूछा गया क्वेश्चन, ANTI-MALARIAL DRUGS जो कॉजल प्रोफाइलैक्सिस, तो कॉजल यानी अभी कॉज के लिए रिस्पॉन्सिबल की बात कर रहे हैं, जब घुस जाएगा आरबीसी को रोकना होगा तो सप्रेसिव की बात करेंगे। तो यहाँ पर ANTI-MALARIAL DRUGS जो कॉजल प्रोफाइलैक्सिस जो तरीके अपनाए जाते हैं वो किस स्टेज ऑफ डेवलपमेंटल साइकिल को चेक करते हैं, रोकते हैं, तो हम जानते हैं ना प्री एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी को रोकने का प्रयास किया जाता है। अगर एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी को रोकने का प्रयास किया जाएगा तो वो सप्रेसिव प्रोफाइलैक्सिस होगा। और गैमेटोगोनी वाले तो ट्रांसमिशन को रोकते हैं, और एक्सो एरिथ्रोसिटिक को अगर हम रोकना चाहते हैं तो रेडिकल थेरेपी का टारगेट हमारे सामने आता है। तो अब हम देखेंगे ड्रग कौन कौन से दिए जा सकते हैं। तो यहाँ पर आमतौर पर ओवेल और वाइवैक्स में देखा जाए तो क्लोरोक्विन का बड़ा अच्छा रोल होता है। क्लोरोक्विन और प्राइमाक्विन दिया जा सकता है, लेकिन क्लोरोक्विन का रेजिस्टेंस डेवलप हो जाने की वजह से हमें अल्टरनेटिव देखना होता है। और यहीं पर इंडिया में देखा जाए तो काफ़ी हद तक मामले हमें वाइवैक्स के भी देखने को मिलते हैं। तो इसलिए ड्रग की डिजाइनिंग कुछ इस तरीके से करनी होगी जो ओवेल और वाइवैक्स को कवर करें, और क्लोरोक्विन का अगर रेजिस्टेंस है तो हमें क्या देना होगा उसके लेवल पर भी बात करनी होगी। तो यहाँ ओवेल और वाइवैक्स में अगर क्लोरोक्विन सेंसिटिव मामला है तो उसे देना बहुत अच्छा होगा। तीन दिनों तक देते हैं और इसमें पहले दिन पर 600 mg, 8 आवर्स के बाद 300 mg डे वन पर देते हैं और डे टू और डे थ्री पर 300 300 mg देते हैं। ये तो तरीका हुआ हिम को हिमोजोइन में ना बदलने का, जो क्लोरोक्विन सेंसिटिव मामले में ही इफेक्टिव हो पाता है। इसके अलावा इसके साथ डे टू से प्राइमाक्विन हम ऐड कर देते हैं 14 डेज के लिए। ये काफ़ी इफेक्टिव ड्रग है। ये न सिर्फ हमारे यहाँ पर काम करेगा वाइवैक्स ओवेल के लिए, बल्कि फैल्सीपेरम में भी ये काम करने वाला है। तो प्राइमाक्विन किसके लिए काम करेगा, किसके लिए इफेक्टिव है, तो प्री एरिथ्रोसिटिक यानी जो कॉजल प्रोफाइलैक्सिस है उसके लेवल पर काम करेगा, एरिथ्रोसिटिक यानी सप्रेसिव प्रोफाइलैक्सिस के मामलों में काम करेगा, और एक्सो एरिथ्रोसिटिक। इसमें हर एक पॉइंट क्वेश्चन के तौर पर पूछा गया है। प्राइमाक्विन अगर प्री एरिथ्रोसिटिक पर काम कर रहा है तो कॉजल प्रोफाइलैक्सिस के तौर पर, एक्सो एरिथ्रोसिटिक फॉर्म पर एक्शन दर्शाता दर्शाता ही है तो ये रेडिकल क्योर करता है, ये रिलैप्स नहीं होने देता है और गैमेटोसाइडल प्रॉपर्टी रखता है, इस वजह से ट्रांसमिशन को रोकने में मदद करता है। ये एरिथ्रोसिटिक फॉर्म को रोक सकता है, इसका मतलब क्या हुआ, ये सप्रेसिव प्रोफाइलैक्सिस के लेवल पर काम करता है, ये आरबीसी को रप्चर नहीं होने देगा। प्रेगनेंसी में हम क्लोरोक्विन दे सकते हैं? नहीं। यहाँ पर प्रेगनेंसी में देखा गया है तो प्रेगनेंसी में क्लोरोक्विन दिया जा सकता है, प्राइमाक्विन नहीं दिया जा सकता। अगर क्लोरोक्विन के लिए रेजिस्टेंस है तो फिर क्विनिन दिया जा सकता है। और इसी बात पर लेकर के पीजीआई में पहला वाला जो क्वेश्चन था वो इसी बात पर आधारित था। अब ड्रग ऑफ चॉइस पूछा गया एक्सोएरिथ्रोसिटिक स्टेज ऑफ malaria, तो हम जानते हैं प्राइमाक्विन ही होता है। आगे हम डिस्कस करेंगे क्लोरोक्विन कैसे काम करेगा, प्रोक्वानिल कैसे काम करेगा, मेफ्लोक्विन कैसे काम करेगा। तो मेफ्लोक्विन ये एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी पर काम करने वाला फास्ट एक्टिंग ड्रग है। क्लोरोक्विन के लेवल पर भी देखेंगे तो ये भी फास्ट एक्टिंग एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी पर काम करने वाला ड्रग है, जबकि प्रोगुआनिल जो ड्रग है ये स्लोली एक्टिंग एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी पर काम करने वाला ड्रग है। अभी तक हम लोगों ने देखा था क्लोरोक्विन और प्राइमाक्विन को मिला करके ड्रग की कॉम्बिनेशन जो आमतौर पर इस्तेमाल किया था, लेकिन अगर क्लोरोक्विन के लिए रेजिस्टेंस डेवलप हो गया है तो फिर क्या करेंगे। और अभी हमने बात किया था प्राइमाक्विन क्या प्रेगनेंसी में दिया जा सकता है, तो प्राइमाक्विन प्रेगनेंसी में नहीं दिया जा सकता। इसके अलावा हम लोगों ने डिस्कस किया क्लोरोक्विन के लिए रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा है तो क्लोरोक्विन के ऑप्शंस के तौर पर हम क्विनिन का इस्तेमाल करते हैं। कैसे इस्तेमाल करेंगे और रेजिस्टेंस डेवलप ना होने पाए, क्लोरोक्विन के लिए रेजिस्टेंस तो है, लेकिन अगर हम अगला जो नया कॉम्बिनेशन देना चाहते हैं वो भी मल्टी ड्रग थेरेपी के तौर पर देना चाहते हैं ताकि इन ड्रग्स के लिए भी रेजिस्टेंस ना होने पाए। तो प्रेगनेंसी में तो प्राइमाक्विन नहीं देते, लेकिन अगर इन जनरल कहा जाए क्लोरोक्विन के लिए रेजिस्टेंस हो चुका है, वाइवैक्स ओवेल का मामला है, तो फिर हम क्विनिन देते हैं, उसके साथ डॉक्सीसाइक्लिन देंगे। ये दोनों कॉम्बिनेशन सेवन डेज के लिए देते हैं। इसके अलावा प्राइमाक्विन फोर्टीन डेज के लिए दिया जाता है। आप बात समझ पा रहे हैं ना? अगर यहाँ क्लोरोक्विन और प्राइमाक्विन पहले दिया जा रहा था, अगर क्लोरोक्विन नहीं दे पा रहे हैं तो नॉर्मल पॉपुलेशन के लिए क्विनिन और डॉक्सीसाइक्लिन सेवन डेज के लिए प्लस ये दे सकते हैं। बच्चों में डॉक्सीसाइक्लिन कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होता है, इस वजह से डी की जगह थोड़ा छोटा लेटर ले लीजिए। पीडियाट्रिक्स में डॉक्सीसाइक्लिन की जगह डी की जगह सी ले लीजिए, क्लिंडामाइसिन ले लीजिए। तो क्विनिन और क्लिंडामाइसिन सेवन डेज के लिए, फिर प्राइमाक्विन फोर्टीन डेज के लिए। नीट में ये क्वेश्चन पूछा गया पीडियाट्रिक एज ग्रुप के लिए क्या देते हैं, और प्राइमाक्विन से इतनी दिक्कत क्यों है? प्राइमाक्विन से दिक्कत यह है कि ये जी सिक्स पी डी डिफिशियंसी के मामलों में हेमोलिसिस कॉज करा सकता है, इसीलिए इन्फेंट्स में आप समझ सकते हैं ना, वन ईयर तक के बच्चों में या प्रेगनेंसी के दौरान मदर को malaria होने पर प्राइमाक्विन नहीं दिया। क्यों? क्योंकि फीटस अगर जी सिक्स पी डी डिफिशियंसी का रहा तो हेमोलिटिक एनीमिया कॉज कर सकता है, इस वजह से नहीं दे सकते हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया, फिफ्टी ईयर ओल्ड मेल, उसे प्राइमाक्विन दिया गया, वो dark coloured urine one day after the after the administering या एडमिनिस्ट्रेशन, या आप समझ सकते हैं ना कि after giving the drug one day after क्या हुआ, डार्क कलर्ड यूरिनेशन उन पेशेंट को हो रहा है प्राइमाक्विन के दिए जाने के अगले दिन है। तो कॉज क्या हो सकता है? जी सिक्स पी डी डिफिशियंसी की वजह से हेमोलिसिस हुआ, जिसके कारण डार्क कलर्ड यूरिन पास कर रहे हैं। एक सवाल ये भी पूछा गया कि क्या हमारे पास अब कोई ऐसा ड्रग है जो प्राइमाक्विन के जैसा ही हो और रेडिकल क्योर करने में मदद करे, जैसा कि हमने देखा था प्राइमाक्विन रेडिकल क्योर करता है, तो देखा गया टेफ्नोक्विन एक नया ड्रग आया जो सिंगल डोज में ही काफ़ी अच्छा काम कर ले जाता है। क्यों? क्योंकि इसका टी हाफ बहुत लंबा होता है, ये रेडिकल क्योर में हमारी मदद करता है। क्लोरोक्विन जो अब तक काफ़ी इफेक्टिव ड्रग रही है, उसमें रेजिस्टेंस क्यों डेवलप हुआ, इस पर क्वेश्चन पूछा गया है। और खास तौर पर जो इसका रेजिस्टेंस है प्लाज्मोडियम फैल्सिपेरम के मामले में तो खूब है, इसी वजह से हम प्लाज्मोडियम फैल्सिपेरम के नाम पर आधारित यहाँ पर जीन का नाम रखे हुए हैं, जैसे Plasmodium falciparum C R T gene mutation, Plasmodium falciparum M D R one gene mutation, यानी ओवेल और वाइवैक्स में भी रेजिस्टेंस है लेकिन उतना नहीं जितना फैल्सिपेरम है। इसी वजह से यहाँ पर पी एफ प्लाज्मोडियम फैल्सिपेरम को रिप्रेजेंट कर रहा है, P F C R T gene mutation, P F M D R one gene mutation. और यह देखा गया है सिर्फ प्राइमाक्विन बहुत अच्छा ड्रग है प्राइमाक्विन, क्योंकि वो प्री इरिथ्रोसिटिक, एक्सो इरिथ्रोसिटिक, इरिथ्रोसिटिक सब पर काम करता है, वरना आमतौर पर जो अधिकतर ड्रग हैं वो इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी पर काम करते हैं। जैसे क्लोरोक्विन का ही देखा जाए तो वो प्री और एक्सो पर नहीं काम करता है। इसी तरीके से हम लोगों ने देखा था, प्रोगुआनिल की बात कर रहे थे, टेट्रासाइक्लिन की बात कर रहे थे, तो प्रोगुआनिल और टेट्रासाइक्लिन वो प्री इरेथ्रोसिटिक फॉर्म पर काम कर ले रहा था। कुछ ही ऐसे हैं जो प्री इरेथ्रोसिटिक पर काम करता है, वरना मैक्सिमम का जो टारगेट है वो इरेथ्रोसिटिक साइजोगोनी को चेक करने का है, रोकने का है या उसे अल्टर करने का है। क्लोरोक्विन अगर थ्री इयर्स तक दिया जाए तो उसके कारण कॉर्निया पर उसका डिपोजिशन हो सकता है, जिसके कारण हमें यहाँ पर उसके कलर डिपोजिशन देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर रेटिना भी प्रभावित हो सकती है, जिसके कारण बुल्स आई मैकुलोपैथी देखने को मिल सकती है। तो बुल्स आई मैकुलोपैथी रेटिना के प्रभाव की वजह से होता है। कॉर्निया पर भी इसका डिपोजिशन हो सकता है, ये लगातार लंबे समय पर दिए जाने की वजह से हुआ। तो रेटिना और कॉर्निया का प्रभाव। और क्लोरोक्विन का एक्शन कहाँ पर हुआ? क्या ब्लड के साइजॉन्ट यानी जो एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी वाले फॉर्म पर होता है, बिल्कुल वहीं पर होता है। टिश्यू साइजोगोनी या हेपेटोसिटिक साइजोगोनी वाले फॉर्म पर नहीं होता, ब्लड के साइजोगोनी पर होता है। बाद में चल करके पता चला कि क्लोरोक्विन के लिए रेजिस्टेंस तो है, लेकिन वो वर्तमान समय में कई सारे मामलों में इस्तेमाल किया जाने वाला ड्रग है, जिसको एक कोड से याद किया जा सकता है, जैसे रेड लिप महात्मा गांधी का कोड बनाया जा सकता है, जिसमें हम देखेंगे क्लोरोक्विन के वर्तमान समय में रोल MALARIA के बजाय रूमेटॉइड आर्थराइटिस में, क्योंकि इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है। इसका इस्तेमाल हम एक्स्ट्रा इंटेस्टाइनल एमीबियासिस को कंट्रोल करने के लिए कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल डीएलई में किया जा सकता है, इसका लेप्रा रिएक्शन में दिया जाता है, इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस में दिया जा सकता है, फोटोजेनिक रिएक्शन में दिया जा सकता है। डर्मा में पूछा गया क्वेश्चन रहा है, महात्मा में MALARIA एंड जीआरडीएसएस गांधी, मतलब जीआरडीएसएस के मामलों में करंटली क्लोरोक्विन का रोल देखा गया है। जैसा कि मैंने आपको बताया, अधिकतर जो ड्रग डिजाइन किया गया वो एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी पर ध्यान में रखते हुए बनाया गया। तो इसमें कुछ फास्ट एक्टिंग ड्रग जो एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी को कवर करते हैं उनका कोड है मच्छर, जो अभी मैंने आपको बताया था ना। तो इसमें मेफ्लोक्विन, एटोवाक्वोन, क्लोरोक्विन, हेलोफेंट्रिन, आर्टीमिसिनिन। मच्छर में अगर देखें तो क्विनिन रेस्क्यू, इस तरीके से हम इसको याद कर सकते हैं। तो ये क्विनिन के मामले को लेकर के कह रहे हैं। तो यहाँ क्लोरोक्विन को लेकर के क्वेश्चन पूछा गया है, किस पर काम करता है, तो एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी पर उसका एक्शन होता है, और वहां पर क्लोरोक्विन के एग्जाम्पल को लेकर के पूछा गया है क्वेश्चन। क्विनिन किस पर काम करता है, वो भी एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी पर काम करता है। स्लोली जो काम करते हैं वो S P P D तो उसको याद कर सकते हैं स्लोली एक्टिंग में सल्फाडॉक्सिन, पायरीमेथामिन, प्रोक्विंटिल सॉरी प्रोगुआनिल और डॉक्सीसाइक्लिन, क्लिंडामाइसिन और टेट्रासाइक्लिन का नाम हम याद कर सकते हैं। हालांकि देखा गया है टेट्रासाइक्लिन और प्रोगुआनिल, ये जो दो ड्रग्स हैं प्रोगुआनिल और टेट्रासाइक्लिन, ये न सिर्फ स्लोली एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी पर काम करते हैं, एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी पर न सिर्फ ये स्लोली काम करते हैं प्रोगुआनिल और टेट्रासाइक्लिन, बल्कि ये प्री एरिथ्रोसिटिक फॉर्म पर भी काम कर रहे जाते हैं, क्योंकि धीरे धीरे ये काम करते हैं, इस वजह से इनका एक्शन वहां पर देखा गया। वैसे प्राइमाक्विन सारे स्टेजेस पर, सारे स्पीशीज के सारे स्टेजेस पर काम कर लेता है, लेकिन प्रोगुआनिल और टेट्रासाइक्लिन ये प्लाज्मोडियम फैल्सिपेरम के प्री एरिथ्रोसिटिक फॉर्म पर काम कर ले जाता है। अब देखिए सीधे तौर पर क्वेश्चन पूछा गया है, which of the following antibacterial anti malarial is a slow acting schizonticide. तो सीधे तौर पर कहा जा सकता है मच्छर के कोड में अगर ये शामिल नहीं है तो यहाँ पर तो मच्छर के कोड में पी तो कहीं आता ही नहीं, पायरीमेथामिन या प्रोगुआनिल की बात कहें, इसके अलावा डॉक्सीसाइक्लिन हो गया, क्लिंडामाइसिन हो गया। तो हमने देखा था ना डॉक्सीसाइक्लिन का रोल या क्लिंडामाइसिन का रोल कब हमने किया था, कहाँ पर किया था, पीडियाट्रिक एज ग्रुप में, याद है हमने क्लिंडामाइसिन का रोल देखा था। एडल्ट्स ग्रुप में डॉक्सीसाइक्लिन का रोल देखा था, जब क्लोरोक्विन काम न कर रहा हो तो फिर एडल्ट्स में डॉक्सीसाइक्लिन हम देते हैं, क्लिंडामाइसिन बच्चों में देते हैं, किसके साथ, क्विनिन के साथ मिला करके, कितने दिनों के लिए, सेवन डेज के लिए। इसके अलावा क्या देते हैं, प्राइमाक्विन देते हैं। ये सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं। अब नीट में एक और क्वेश्चन पूछा गया, the anti malarial drug effects means anti malarial drug effective in pro erythrocytic phase in liver are, तो वही प्रोगुआनिल का नाम मैंने आपको बताया। इसके अलावा टेट्रासाइक्लिन का भी नाम याद रखना है। क्लोरोक्विन, क्विनिन या पायरेमेथामिन ये एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी पर काम करते हैं। इसमें भी क्लोरोक्विन और क्विनिन ये फास्ट एक्टिंग है, ये स्लो एक्टिंग है, ये भी स्लो एक्टिंग है जो एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी पर काम करते हैं। इसके अलावा प्री एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी पर भी काम कर ले जाता है। एम्स में पूछा गया question, mefloquine is contraindicated with quinine. तो ऐसा इसलिए क्योंकि दोनों का मिलाने के बाद क्यूटी प्रोलॉन्गेशन के मामले देखने को मिल जाते हैं। इसमें कुछ और ऑप्शन है, एटेनॉल, एनालाप्रिल और वेरापामिल जैसे मामले हैं, तो इनके साथ नहीं बल्कि क्विनिन के साथ क्यूटी प्रोलॉन्गेशन जिसके कारण एरिथमिया के रिस्क होने की वजह से ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है। एक और क्विनिन का साइड इफेक्ट जो नीट में पूछा गया, हाइपोग्लाइसीमिया इसकी वजह से होता है। एक और सवाल पूछा गया है, ये क्विनिन प्रेगनेंसी के दौरान कॉन्ट्राइंडिकेटेड हो सकता है। हालांकि अगर क्लोरोक्विन रेजिस्टेंट स्ट्रेन है तो फिर क्विनिन देना हमें पड़ता है, लेकिन क्विनिन अगर प्रेगनेंसी में देते हैं तो एक रिस्क हो सकता है वहां पर हेमोलिसिस का। तो नीट में ये क्वेश्चन पूछा गया। लेकिन वैसे तो प्रेगनेंसी में क्लोरोक्विन के रेजिस्टेंस की वजह से हम क्विनिन का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वहां पर भी रिस्क होता है हेमोलिसिस का। तो ये बात थोड़ा सा एक बार नीट में क्वेश्चन के तौर पर पूछा गया है। देखते हैं क्लोरोक्विन के लिए इतना ज्यादा रेजिस्टेंस फैल्सिपेरम के मामलों में है कि इस वहां पर हमें ACT artemisinin combination therapy या आर्टिसुनेट के साथ कुछ और मिलाकर के ड्रग्स दिए जाते हैं जो काफ़ी फास्टेस्ट एक्शन रखता है, शॉर्ट एक्टिंग ड्रग है। इसका इस्तेमाल मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस के मामलों में किया जाता है। समस्या यह है कि अगर इसे अकेले दिया जाए तो इसकी वजह से रेक्रोडेसेंस जैसे मामले देखने को मिलते हैं। इसी वजह से हम कुछ ड्रग्स के साथ मिला करके देते हैं। ये ड्रग्स प्रो ड्रग के फॉर्म में होते हैं, आर्टिसुनेट और आर्टीमीथर। इसके बारे में हम बात करेंगे जो आर्टीमेसिनिन के लेवल पर हमें पढ़ने का मौका मिलेगा। रेक्रोडेसेंस कब देखने को मिलता है? जब हम short acting single artemisinin drug ही देते हैं, क्योंकि उसके कारण इनकम्प्लीट ट्रीटमेंट होता है। इसी वजह से हमें कॉम्बिनेशन थेरेपी की आवश्यकता पड़ती है, आर्टीमेसिनिन कॉम्बिनेशन थेरेपी, जो फैल्सिपेरम MALARIA के मामले में और जहां पर बहुत ही हद तक क्लोरोक्विन के लिए रेजिस्टेंस हो चुका है ओवेल और वाइवैक्स के मामलों में, लेकिन यहाँ बहुत ही ज़्यादा है। इसी वजह से आर्टीमेसिनिन जो short acting fast multi drug resistant मामलों में काफ़ी इफेक्टिव ड्रग है। इसके साथ ही साथ कुछ लॉन्ग एक्टिंग ड्रग भी मिलाया जाता है ताकि रेक्रोडेसेंस को रोका जा सके। तो ओवरऑल इंडिया में आर्टिसुनेट दिया जाता है और उसके साथ सल्फाडॉक्सिन और पायरीमिथामिन दिया जाता है। सल्फाडॉक्सिन और पायरीमिथामिन आर्टिसुनेट के साथ क्यों मिलाया जाता है ये आप समझ सकते हैं। और नॉर्थ ईस्ट इंडिया में के पार्ट में आर्टिसुनेट की जगह आर्टेमिसिनिन में आर्टीमिथर को ट्राई किया जाता है। इसके साथ ही साथ ल्यूमिफेंट्रिन को ऐड किया जाता है। इस दौरान एक सिंगल डोज प्राइमाक्विन का भी ऐड किया जाता है ताकि गैमेटोसाइडल एक्शन भी हमें मिल सके। तो आर्टिसुनेट, सल्फाडॉक्सिन और पायरीमिथामिन ये ओवरऑल इंडिया में दिया जाता है, जिसमें हम प्राइमाक्विन को भी ऐड करते हैं। प्राइमाक्विन को ऐड आर्टीमिथर और ल्यूमिफेंट्रिन के मामलों में भी दिया जाता है, जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया के हिस्सों में दिए जाने वाला ANTI-MALARIAL DRUGS है। प्राइमाक्विन इस कॉम्बिनेशन में देने का मकसद होता है गैमेटोसाइडल एक्शन पाने का। प्रेगनेंसी के दौरान पहले ट्राइमेस्टर में आर्टिसुनेट या आर्टेमिसिनिन कॉम्बिनेशन थेरेपी जो है वो कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होता है। इस वजह से हम क्विनिन के द्वारा ही मैनेज करने का प्रयास करते हैं। अगर सेकेंड और थर्ड ट्राइमेस्टर का मामला हो तो एसीटी दिया जा सकता है, लेकिन प्राइमाक्विन तो भी नहीं देना है। प्राइमाक्विन कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होता है। क्यों? जी सिक्स पी डी डिफिशियंसी वाले मामलों में जहां हमें पता नहीं चल पाता वहां पर हेमोलिसिस अचानक से हो सकता है। अब सवाल यह है कि कोई पर्सन किसी एंडेमिक रीजन जहां पर MALARIA के ज़्यादा मामले हैं, जैसे अफ्रीकन कुछ कंट्रीज़ या फिर साउथ ईस्ट एशिया के कुछ कंट्रीज़ में अगर कोई पर्सन आ रहे हैं यूरोपियन कंट्रीज से, तो उन्हें शॉर्ट टर्म पर कौन से प्रोफाइलेक्टिक मेडिसिन को देना चाहिए, या फिर अगर वो लंबे समय तक इंडिया में रहना चाहते हैं उन जगहों पर जहां तराई का बेल्ट है, जहां पर MALARIA के मामले ज़्यादा हैं, या फिर अफ्रीकन उन जगहों पर जहां पर MALARIA के मामले ज़्यादा हैं, तो कौन सी ड्रग दी जा सकती है शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए? कौन से, अगर शॉर्ट ड्यूरेशन में उन्हें रहना, छः हफ्ते से कम रहना तो कौन सी ड्रग देंगे, छः हफ्तों से ज़्यादा रहना तो कौन सी ड्रग देंगे, उसके बारे में हम यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे। शॉर्ट टर्म रहना, छः हफ्ते से कम रहना तो डॉक्सीसाइक्लिन डेली लें। और कब से शुरू करेंगे? जर्नी से दो दिन पहले। और कब तक लेंगे? जर्नी के चार हफ्ते बाद तक। जर्नी खत्म हो गई, वो अपने कंट्री में गए, कंट्री में पहुंचने के फोर वीक तक वो लेते रहेंगे ड्रग को, अपने कंट्री में पहुंच जाने के फोर वीक बाद तक भी वो लेते रहेंगे, टू डेज पहले से लेंगे। लॉन्ग टर्म प्रोफाइलेक्सिस, अगर कोई पर्सन छः हफ्तों से ज़्यादा समय में वहां पर रहने की का उनका प्लान है तो हमें मेफ्लोक्विन देना चाहिए। ये लॉन्ग एक्टिंग ड्रग है, हफ्ते में एक ही बार लेना लेना पड़ेगा, लेकिन इसका साइड इफेक्ट है न्यूरोसाइकोसिस जैसे मामले। कब से शुरू करेंगे? तो उस ट्रेवलर को टू वीक्स बिफोर जर्नी और जब अपनी कंट्री में पहुंच जाए तो फोर वीक आफ्टर तक उन्हें ये ड्रग लेना पड़ेगा। तो प्रोफाइलेक्सिस में वैसे तो देखा जाए तो क्लोरोक्विन के लिए अगर सेंसिटिविटी है तो क्लोरोक्विन ठीक ठीक ड्रग है, ड्रग ऑफ चॉइस यही है, लेकिन अगर रेजिस्टेंस है क्लोरोक्विन के लिए तो मेफ्लोक्विन दिया जा सकता है। इसके अलावा मेफ्लोक्विन अगर रेजिस्टेंस है तो सल्फाडॉक्सिन और पायरीमिथामिन का कॉम्बिनेशन दिया जा सकता है। बाकी शॉर्ट ड्यूरेशन में जब हमने देखा तो वहां पर डॉक्सीसाइक्लिन डेली डोज हमने अभी देखा था। इसके अलावा प्रोगुआनिल जो प्री एरिथ्रोसाइटिक स्टेज और एरिथ्रोसाइटिक साइजोगोनी वाले जो स्टेजेस होते हैं उनको रोकने में काफ़ी मददगार साबित होता है, स्लोली एक्टिंग है, ये भी हम लोगों ने देखा था। इसके अलावा हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन भी दिया जा सकता है। तो डीएनबी और नीट में पूछा गया क्वेश्चन है, drug not given for malaria prophylaxis, chloroquine देते हैं, प्रोगुआनिल देते हैं, डॉक्सीसाइक्लिन देते हैं। डॉक्सीसाइक्लिन कब देते हैं? जब सिक्स वीक से कम समय तक रहना, डेली डोज देते हैं, यही हमने देखा था। और आर्टिसुनेट एक्चुअल में फास्ट एक्टिंग है, शॉर्ट एक्टिंग है, तो इसे देने का प्रोफाइलेक्सिस में नहीं होता। ये जब multi drug therapy, multi drug resistance वाले मामले हों, हमें प्रॉपर क्योर करना हो तो एसीटी वाले मामले में देते हैं। एक सवाल पूछा गया है, chemoprophylaxis in an English man visiting chloroquine and mefloquine resistant malaria region is done with. तो ये कह रहे हैं कि अगर हम किसी पर्सन, एक ऐसे अंग्रेज को, इंग्लिश मैन को देना चाहते हैं जहां उस एरिया में क्लोरोक्विन और मेफ्लोक्विन दोनों के लिए रेजिस्टेंस डेवलप हो चुका है, तो कौन सी ड्रग ट्राई की जा सकती है? क्या प्राइमाक्विन दिया जा सकता है? क्या यहाँ पर हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन दिया जा सकता है? नहीं, वहाँ डॉक्सीसाइक्लिन ट्राई किया जा सकता है। अगर मेफ्लोक्विन के लिए रेजिस्टेंस है तो फिर सल्फाडॉक्सिन और पायरीमिथामिन भी कॉम्बिनेशन में दिया जा सकता है, जो ऑप्शन में नहीं है, तो इस वजह से डॉक्सीसाइक्लिन को हम ले रहे हैं। MALARIA के कौन कौन से इंडिकेटर हैं उसके लेवल पर बात कर लें। ये पीएसएम पर आधारित हमसे कुछ MALARIA के इंडिकेटर्स हैं जिन पर क्वेश्चन पूछा जाता है। सारे कॉन्सेप्ट एक जगह जब हम क्लियर कर लेते हैं तो चीज़ों को रिकॉल करना आसान हो जाता है, सारी चीज़ें समझ में आ जाती हैं, लॉजिकल लेवल पर हम उस पर बात कर सकते हैं। तो MALARIA के indicator API, annual parasitic incidence, most sensitive indicator of trend of malaria in community कौन है? एपीआई से हमें पता चलता है। उन रीजन में जहां पर एक्टिव सर्विलेंस ऑफ MALARIA नहीं लिया जा सकता तो वहां पर एसपीआर, स्लाइड पॉजिटिविटी रेट हमारी मदद करता है। एक और टर्म है आईपीआर, इन्फेंट पैरासाइट रेट, ये सबसे सेंसिटिव इंडिकेटर है, recent malaria transmission in community उसके बारे में आइडिया देता है। एम्स में पूछा गया question, the most sensitive index of recent transmission of malaria in community, वो क्या है? इन्फेंट पैरासाइट रेट होता है। तो ये बात हमें पता रखना चाहिए। स्प्लिन रेट क्या दर्शाता है? Spleen rate endemicity of malaria के बारे में आइडिया देता है। और एपीआई ये क्या है? मोस्ट सेंसिटिव इंडिकेटर है जो MALARIA के ट्रेंड के बारे में किसी कम्युनिटी में आइडिया देता है। अगर एक्टिव सर्विलांस न पॉसिबल हो तो स्लाइड पॉजिटिविटी रेट की मदद ली जा सकती है, ये बात हम लोगों ने डिस्कस किया है। अब यहीं पर देखिए क्वेश्चन कैसे पूछा गया, malaria Malarial survey is conducted in 50 villages, ठीक बात है, हैविंग पॉपुलेशन ऑफ 1 लाख, तो 50 गांव का 1 लाख पॉपुलेशन है जिसमें 20,000 स्लाइड्स तैयार किए गए, जिसमें 500 में MALARIA पॉजिटिव मिला है, तो एपीआई उसका कितना होगा। तो एनुअल पैरासाइटिक पैरासाइट इंसिडेंस कितना है, एनुअल पैरासाइट इंसिडेंस कितना है, तो उसमें कंफर्म केसेस हैं कितने, 500, और पॉपुलेशन जिसको हम सर्विलेंस पर लिए वो 1 लाख पॉपुलेशन को लिए हुए, तो इस वजह से यहाँ पर 5 की वैल्यू आती है। जबकि ए बी ई आर एक है एनुअल ब्लड एग्जामिनेशन रेट, तो उसमें स्लाइड कितने एग्जामिन किए गए 20,000, कितने पॉपुलेशन पर 1 लाख पर इंटू 100 करके हम ए बी आर की वैल्यू बताते हैं। तो एनुअल ब्लड एग्जामिनेशन रेट जो most sensitive indicator of operational efficacy of programme के बारे में आइडिया देता है। मिनी एबीआर किसी कंट्री की 10% होनी ही चाहिए। और स्प्लीन रेट जो इंडेमिसिटी ऑफ MALARIA के बारे में हमें आइडिया देता है, इसके बारे में भी हमें पता होना चाहिए। तो इस तरीके से हम लोगों ने पूरा पूरा एक स्पेक्ट्रम समझने का प्रयास किया। पीडियाट्रिक्स में, ऑप्स में, माइक्रोबायोलॉजी में, फार्मा में, पीएसएम में कौन कौन से फैक्ट्स हमारे लिए ज़रूरी हैं MALARIA से रिलेटेड, उन सारी चीज़ों पर हम लोगों ने डिस्कस किया है।